तो क्लास सिक्स स्टूडेंट्स, आज मैं आप लोग को बताने जा रहा हूँ क्लास सिक्स का जो आपका फिजिक्स बुक है उसकी चैप्टर सिक्स magnetism. जिस बुक से मैं आपको ये कराने वाला हूँ ये है सेलिना फिजिक्स। तो यदि ये बुक आपके पास है तो ये तो बहुत अच्छी बात है, आप अपने बुक्स के पॉइंट वाइज पॉइंट और हर एक चीज़ों को मैच करा कर पढ़ सकते हो। बट यदि ये बुक आपके पास नहीं है तो फिर गाइस घबराने और टेंशन लेने की कोई बात नहीं है, क्योंकि क्लास सिक्स की बल्कि जो सिलेबस है और सिलेबस में जो टॉपिक्स हैं वो ऑलमोस्ट सेम होते हैं। तो जो सेलिना पब्लिकेशन के फॉलोअर्स नहीं है, जिनके पास सेलिना पब्लिकेशन के बुक नहीं है, तो उनके अलावा भी जो भी बुक्स आपके पास है वो स्टूडेंट्स भी इन वीडियो को वॉच कर सकते हो। तो चलिए गाइस, जैसे कि मैंने आपको बता दिया कि आज का जो हमारा टॉपिक है वो होने वाला है magnetism, जो कि आपका चैप्टर सिक्स है। और इस चैप्टर में हम लोग बेसिकली मैग्नेट के बारे में ए टू जेड इन्फॉर्मेशन जानने वाले कि मैग्नेट क्या होती है, उसे क्या हम लोग बना सकते हैं या फिर नहीं बना सकते, कितने टाइप्स की होती है, वो क्या क्या कार्य करते हैं। लेकिन मैं आगे बढ़ने से पहले मैं आपको ना थीम्स बता देना चाहता हूँ। थीम्स बेसिकली इस चैप्टर से हम लोग क्या क्या चीज़ें पढ़ के सीखने वाले हैं, हमारे लर्निंग ऑब्जेक्टिव्स क्या होने वाली है। तो चलिए गाइस शुरू करते हैं। बट एज यूजुअल यदि आप चैनल पे नए हो तो गाइस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने सभी दोस्तों में शेयर करें। फर्स्ट जो पेज इस चैप्टर का वो कुछ इस प्रकार से है और अब हम लोग इस चैप्टर के लिए आप कह सकते हो थीम से उसे पढ़ने वाले हैं। थीम से मतलब इसको ऐसे समझो कि ये चैप्टर जो वो किन चीजों पे बेस्ड है, किस चीज के अराउंड ये पूरी की पूरी चैप्टर जो है वो रिवॉल्व करने वाली है। और फिर उसके बाद हम लोग देखेंगे क्या क्या सीखने वाले हैं और हमारा लर्निंग ऑब्जेक्टिव क्या होने वाला है। बहुत ही सिंपल, सिर्फ एक लाइन में यहाँ पे मैग्नेट का डेफिनेशन मिल जाता है। तो मैग्नेट वो सब्सटेंस है जो आयरन नेल्स को अपनी ओर और आयरन मटेरियल को अपनी ओर अट्रैक्ट करता है। और जिस आयरन के मटेरियल को या फिर जो भी मटेरियल को ये मैग्नेट अपनी ओर अट्रैक्ट करता है उसे हम लोग कहते हैं मैग्नेटिक मटेरियल। चलो एक एग्जांपल के थ्रू बताते हैं। फॉर एग्जांपल आयरन जो है, निकेल है या फिर कोबाल्ट है, ये तीनों के जो मटेरियल है वो क्या करती है, ये मैग्नेट की तरह अट्रैक्ट हो जाती है। ये तीनों के तीनों क्या होती है, मैग्नेट की तरफ अट्रैक्ट हो जाती है। तो इसे हम लोग कहते हैं मैग्नेटिक मटेरियल। बट कुछ और एग्जांपल्स जैसे कि ग्लास, प्लास्टिक, वुड, ये क्या करती हैं, ये आपके मैग्नेट की ओर अट्रैक्ट नहीं होती है। तो इसे हम लोग कहते हैं नॉन मैग्नेटिक सब्सटेंसेस और नॉन मैग्नेटिक मटेरियल। तो गाइस आपको ये चीज समझ लीजिए, बस तीन चीज मैंने आपको बताया कि मैग्नेट क्या है, मैग्नेटिक मटेरियल क्या है और नॉन मैग्नेटिक मटेरियल क्या है। और I hope कि ये चीजें आपको समझ में आई होगी। कोई भी डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में बेशक कमेंट कर सकते हो और मैं कोशिश करूंगा आपको विद इन डेज जिस वक्त आप मैसेज करते हो उस सेम डेज में आपको रिप्लाई करके आपके क्वेश्चंस को, आपके क्वेरीज को मैं शॉर्ट आउट करने का प्रयास करता हूँ। चलिए आगे बढ़ते हैं। When a magnet is suspended freely, तो क्या कह रहा है कि जब एक मैग्नेट को आप फ्रीली सस्पेंड करते हो, एक हवा में यूं ही ऐसे लटका देते हो, तो ये always rest in same direction. जैसे आप कोई चीज को हवा में लटकाते हो थोड़ी टाइम ना वो हिलती डुलती है, रिवॉल्व होती है और एट the end वो ना रुक जाती है। तो जब वो रुकेगी ना कोई भी आपका मैग्नेट, तो वो हमेशा नॉर्थ और साउथ डायरेक्शन में रुकेगी, सेम डायरेक्शन हर एक टाइम, और वो होगा हमेशा नॉर्थ और साउथ डायरेक्शन।
तो अब ये जब नॉर्थ और साउथ डायरेक्शन में आकर रुक जाती है तो मैग्नेट का वो हिस्सा, मैग्नेट का वो पॉइंट या फिर हिस्सा जो नॉर्थ की तरफ होती है उसे हम लोग मैग्नेट का नॉर्थ पोल कहते हैं, और जो एंड साउथ की तरफ होती है मैग्नेट के उस हिस्से को हम लोग साउथ पोल कहते हैं। सपोज करो ना कोई एक मैग्नेट है, मान लो ये कोई मैग्नेट कुछ इस प्रकार से रहा होगा, और इस ये जो मैग्नेट है इसको जब फ्रीली आपस में लटका दिया गया, मान लो ऐसे धागे से बांध करके यूं हवा में ऐसे लटका दिया जाता है, तो हवा में लटका देने के बाद जो ये है ना आपका थोड़ी देर हिलेगा डुलेगा और एट the end जब ये रुकेगा तो इसकी जो डायरेक्शन है, मान लो जो रुकने के बाद जो नॉर्थ साइड में आके रुकेगा उसे हम लोग बोलेंगे नॉर्थ पोल। तो वो मैग्नेट का कौन सा हिस्सा हो जाएगा भाई, उसका नाम क्या हो जाएगा, तो वो क्या लाएगा नॉर्थ पोल। लेकिन मैग्नेट का वो हिस्सा, मैग्नेट का वो हिस्सा जो साउथ की तरफ होती है, मैग्नेट का वो हिस्सा जो साउथ की तरफ होती है, मान लो ये नीचे साउथ है तो साउथ की तरफ जो हिस्सा होगा उसे हम लोग बोलेंगे साउथ पोल। और ये जो साउथ पोल है वो मैग्नेट का वो हिस्सा और डायरेक्शन होगा, मतलब कह सकते हो मैग्नेट का वो एंड जो साउथ की तरफ रुकेगा उसे हम लोग कहेंगे साउथ पोल। तो मुझे यहाँ पे एक्चुअली लिखने में थोड़ी प्रॉब्लम हो रही है क्योंकि मेरे पास प्रॉपर वो लिखने के गैजेट्स नहीं है, बट मैं मैनेज कर रहा हूँ और कोशिश कर रहा हूँ कि आपको प्रॉपर जो चीज़ें मैं लिखने का प्रयास कर रहा हूँ आपको समझ में आए। खैर चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट लाइन देखते हैं। हमारा नेक्स्ट लाइन है क्या कह रहा है कि जो आपका अपोजिट साइड होती है कोई भी मैग्नेट, तो ये मैग्नेट का एक स्पेशल प्रॉपर्टीज होती है और इस प्रॉपर्टीज का ना यूज करके कि उसे फ्रीली सस्पेंड करो तो हवा में वो लेफ्ट और सॉरी नॉर्थ और साउथ डायरेक्शन में आकर रुकती है। तो इस प्रॉपर्टीज का जो यूज है ना वो हम लोग कई सारे चीज़ों को हेल्प में या फिर कई सारे जगहों पे इसका जो हेल्प है वो हम लोग ले पाते हैं। जब हम डायरेक्शन फाइंड करनी होती है, मान लो किसी ऐसे जगह पे होते हैं जहाँ से हमें ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ जो डायरेक्शन है वो पता नहीं चल पा रहा होता है, तो हम उन जगहों पे मैग्नेट के हेल्प से, कंपास के हेल्प से बेसिकली कह सकते हो, मैग्नेट से बनी हुई एक डिवाइस है कंपास, और कंपास के हेल्प से हम लोग कह सकते हैं कि हमारा जो डायरेक्शन है वो हम कहाँ है और इसके लेफ्ट में राइट में ईस्ट और वेस्ट किधर है बेसिकली वो हम लोग पता कर लेते हैं। और एक और प्रॉपर्टीज होती है कि जो मैग्नेट है वो क्या करता है, उसके जो अपोजिट पोल्स होते हैं वो मैग्नेट को अट्रैक्ट करता है। जो अपोजिट पोल्स है, इसको ऐसे समझो, मान लो ना एक और मैग्नेट को यहाँ पे ऐसे ड्रॉ करा जाए और ये जो मैग्नेट है, देखो आपने कई प्रकार के मैग्नेट देखे होंगे, आपके पास गोल मैग्नेट रहे होंगे, पता नहीं सिलेंड्रिकल जो आपका मैग्नेट है वो भी आपने देखा होगा, सर्कुलर मैग्नेट देखा होगा। तो मैग्नेट के कई सारे टाइप्स हो सकते हैं, कई सारे जो बनावट में वो अंतर आ सकते हैं। बट मैं जो अभी ले रहा हूँ ये बिल्कुल देखो ऐसे स्ट्रेट मैग्नेट है। तो ये क्या है, नॉर्थ पोल था और यहाँ पे है साउथ पोल। हम क्या करते हैं कि दूसरी मैग्नेट लेते हैं और जो दूसरी मैग्नेट है उस मैग्नेट का जो नॉर्थ पोल साउथ पोल है उसमें भी कोई ना कोई नॉर्थ पोल साउथ पोल होगा। तो यदि ऐसा हो जाए कि दोनों नॉर्थ पोल एक दूसरे के साथ आ जाए तो ये क्या करेगा, एक दूसरे को रिपेल करेगा। रिपेल करने का ना मतलब है ना कि वो एक दूसरे से दूर भागेगा।
लेकिन जैसे ही ऐसा सिचुएशन क्रिएट हो जाए कि जो मैग्नेट का नॉर्थ पोल है और जो दूसरे मैग्नेट का साउथ पोल है वो एक दूसरे के नज़दीक आ जाए, सपोज करो कि ये इस मैग्नेट का नीचे वाले मैग्नेट का साउथ पोल और जो ऊपर में मैग्नेट ड्रॉ करी हुई इसका नॉर्थ पोल इस डायरेक्शन में आ जाए, ऐसे आ जाए, तो ये एक दूसरे दूसरे को क्या करेगा, अपनी ओर अट्रैक्ट करिए, उधर जाना चाहेगा और ये इधर इसकी ओर आना चाहेगा। तो ऐसे जो अपोजिट पोल्स है वो हम लोग कह सकते हैं, देखो यहाँ पे नॉर्थ और ये साउथ, तो अपोजिट पोल हो गया। तो जो अपोजिट पोल है वो मैग्नेट को अट्रैक्ट करती है और जब सेम पोल आ जाता है तो वो मैग्नेट को रिपेल करती है। चलिए सिमिलर पोल्स आ जाने पे वो क्या करती है, रिपेल करती है। Each magnet is surrounded by magnetic field. एक और चीज आपको याद रखनी है कि जो मैग्नेट है, देखो जितनी सारी चीजें हम लोग आज इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं वो सारे मैग्नेट से संबंधित ही है। तो मैग्नेट की जो अलग अलग प्रॉपर्टीज हैं, कल्चर है, बिहेवियर है, वो सब लोग पढ़ने वाले हैं। जो हाल चाल है भाई ना मैग्नेट का, वो सब आज इस वीडियो में हम लोग पता कर लेंगे मैग्नेट के बारे में। तो क्या लिखा, जो मैग्नेट है ना वो अपने आसपास एक मैग्नेटिक फील्ड जनरेट करता है। मान लो ये मैग्नेट यहाँ पे रखा हुआ है तो हम कह सकते हैं कि इसके आसपास में ना एक मैग्नेटिक फील्ड जो है वो आपका जनरेट हो गया है। मैग्नेटिक फील्ड जनरेट हो गया मतलब इसके आसपास में ना आपको एक ऐसी एनर्जी, आपको एक ऐसी पावर देखने को मिलेगी जो मैग्नेट के द्वारा ना उत्पन्न हुआ है, मैग्नेट के द्वारा जो है वो क्रिएटेड है। आगे पढ़ेंगे बेसिकली कैसी स्ट्रेंथ और मैग्नेट जो है वो कौन सी पावर जनरेट करती है। क्या लिखा है कि जो मैग्नेट, मैग्नेट परमानेंट मैग्नेट्स, अच्छा अब देखो ना मैग्नेट के कुछ टाइप्स पढ़ने होते हैं, जैसे कि आपका परमानेंट मैग्नेट और इसका जस्ट ऑपोजिट आता है एक टेम्पररी मैग्नेट। तो जो परमानेंट मैग्नेट वो मैग्नेट है जिसमें उसका जो magnetism यानी कि मैग्नेट से रिलेटेड जो प्रॉपर्टीज है वो हमेशा के लिए होता है, फॉर ए लॉन्ग टाइम, बहुत लंबे टाइम के लिए। बट जो टेम्पररी मैग्नेट होती है उसके जो बिहेवियर है या फिर जो उसका magnetism है वो सिर्फ कुछ ही टाइम के लिए होती है। उसकी जो मैग्नेटिक फील्ड है, उसके जो प्रॉपर्टीज है मैग्नेट का, वो कुछ टाइम के लिए होती है। एक और मैग्नेट के बारे में आपको पढ़ना है जिसको हम बोलते हैं, कुछ मैग्नेट होती है जिसमें ना इलेक्ट्रिक करंट को आप पास कराओ, कोई कॉइल रहती है, वायर रहती है, उसमें इलेक्ट्रिक करंट पास कराओ तो वो जो कॉइल है वो एक मैग्नेट की तरह बिहेव करेगा। पर जैसे ही उसमें से इलेक्ट्रिक करंट का जो फ्लो है वो रुक जाता है, रुक जाता है, तो ये मैग्नेट आपका मैग्नेट की तरह बिहेव नहीं करता, बल्कि वो एक नॉन मैग्नेटिक सब्सटेंस और मटेरियल बन जाती है। तो इन तरह के सब्सटेंस को हम कहते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेट। तो इसका भी अपना एक यूज है, इसका भी अपना एक स्पेसिफिकेशन है, तो इसके बारे में हम लोग आगे की क्लासेस में आने की नेक्स्ट वीडियो में बेसिकली देखेंगे। नहीं तो ये जो वीडियोस है वो काफी लॉन्ग हो जाएगी, तो हम नहीं चाहते कि वीडियोस काफी लॉन्ग हो और आप बाद में जाके बोर हो जाओ। आपके लिए मैं स्मॉल वीडियोस लाता हूँ, छोटे छोटे वीडियोस करीब ट्वेंटी मिनट्स और फिफ्टी मिनट्स के। यदि आपको लॉन्ग वीडियो चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हो कि पूरी वन चैप्टर का वन शॉट में चाहिए कि एक चैप्टर स्टार्ट करो और एक ही वीडियो में उसे one hour within hour within one and half hours उसे कंप्लीट कर दिया जाए। तो आप ऐसे भी कमेंट करके कमेंट में मुझे बता सकते हो, फिर मैं आपके लिए इस तरह की जो वीडियोस है वो भी लेके आऊँगा। चलिए आगे ध्यान देते हैं। अब इलेक्ट्रोमैग्नेट के बारे में थोड़ी और चीज़ें हम लोग पता करते हैं। क्या लिखा हुआ है कि जो इलेक्ट्रोमैग्नेट है वो यूजफुल है because their strength can be varied and they can be turn off and on as desired. देखो जब हमें जरूरत होती है तो हम उस मैग्नेट को ऑन कर सकते हैं, ऑफ कर सकते हैं। उस मैग्नेट की जो स्ट्रेंथ है उसे भी हम लोग कम और ज़्यादा कर सकते हैं। हम यदि स्ट्रेंथ बढ़ाना चाहते हैं तो वोल्टेज बढ़ा सकते हैं। यदि हम चाहते हैं कि जो मैग्नेट है ना वो तो कम पावरफुल हो, उसकी स्ट्रेंथ ज़्यादा ना हो, ज़्यादा स्ट्रेंथ हो जाने के बाद उसको आप अलग नहीं कर पाते हो या फिर आप उसके अपनी इंपॉर्टेंस है या चीज़ें आपकी ख़राब हो जाती तो आप चाहते हो कि ना उसकी स्ट्रेंथ है वो कम ही रखा जाए, तो आप उसको इलेक्ट्रिसिटी के इलेक्ट्रिसिटी के फ्लो के अकॉर्डिंग आप उसे कंट्रोल कर सकते हो। तो ये था आपका इलेक्ट्रोमैग्नेट। तो पूरी चैप्टर की जो मेन मेन पॉइंट्स थे ना वो सारा हमने कंप्लीट कर लिया। चलिए अब शॉर्ट्स में एक बार फिर रिवाइज कर लेते हैं कि हम लोग इस चैप्टर में क्या क्या चीज़ें सीखने वाले हैं। तो हम लोग सीखेंगे मैग्नेट और मैग्नेट नॉन मैग्नेटिक सब्सटेंसेस के बारे में, कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ मैग्नेट पढ़ने वाले हैं, प्रॉपर्टीज देखेंगे कि मैग्नेट की क्या क्या प्रॉपर्टीज होते हैं, उसके अराउंड जो मैग्नेटिक फील्ड है, जो स्ट्रेंथ ऑफ पावर है ना उसके अराउंड वो हम लोग पढ़ेंगे। फिर अर्थ के मैग्नेटिक फील्ड के बारे में जानेंगे, एक परमानेंट मैग्नेट या फिर बोलो मैग्नेट बनाने के कौन कौन से तरीके हैं इसके बारे में पढ़ेंगे। नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक होगा वो होगा परमानेंट और टेम्पररी मैग्नेट। क्या परमानेंट मैग्नेट मैग्नेट होती है और टेम्पररी मैग्नेट क्या क्या चीज़ें होती है, इन दोनों में क्या डिफरेंस है बेसिकली इसके बारे में पढ़ेंगे। हमारा नेक्स्ट टॉपिक होगा इलेक्ट्रोमैग्नेट। इलेक्ट्रोमैग्नेट मतलब इलेक्ट्रिसिटी से जो मैग्नेट बन रहा है उसके बारे में पढ़ेंगे। फिर इलेक्ट्रोमैग्नेट की क्वालिटीज के बारे में पढ़ेंगे, किन चीज़ों का इस्तेमाल करनी चाहिए, कैसे बनाना है इसके बारे में भी। और नेक्स्ट एंड लास्ट हम लोग पढ़ेंगे कि मैग्नेट की कैसे देखभाल करी जाए और मान लो किसी मैग्नेट से उसकी प्रॉपर्टीज को हटाना है यानी कि डीमैग्नेटाइज करनी है तो हम लोग कैसे कर सकते हैं, और इस सब के बारे में पढ़ के ही ये चैप्टर हो जाएगा हमारा क्लोज। तो हमारा लर्निंग ऑब्जेक्टिव क्या है, तो हम लोग बेसिकली मैग्नेट की कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में पढ़ लेंगे, नॉन मैग्नेटिक और मैग्नेटिक सब्सटेंसेस क्या होते हैं इसके बारे में जानेंगे, प्रॉपर्टीज जानेंगे, अर्थ के मैग्नेटिक फील्ड को जानेंगे, इलेक्ट्रोमैग्नेट क्या होती है, कैसे बनाई जाती है, उसके सिंपल मैकेनिज्म क्या होते हैं, कैसे एक मैग्नेट को स्टोर किया जाए, उसे कैसे संभाल के रखा जाए कि उसका जो पावर स्ट्रेंथ है वो कभी जा ही ना, और कैसे एक मैग्नेट से यदि पावर को भेजना है, हटाना है, लूज करनी है उसकी प्रॉपर्टीज को, तो कैसे कर सकते हैं। तो ये था हमारा लर्निंग ऑब्जेक्टिव और ये कैसा, तो ये था आपका आज के चैप्टर का introduction. चलिए थोड़े से आगे बढ़ते हैं और कुछ कुछ और टॉपिक्स को हम लोग कवर कर लेते हैं और डिटेल्स में देखते हैं कि जो मैग्नेट है वो क्या चीज़ होती है, कहाँ से सबसे पहले इसके बारे में हमें पता चलता है और किन किन जगहों पे हम आज इस मैग्नेट का यूज। तो गाइस अब जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है वो है डिस्कवरी ऑफ मैग्नेट, मतलब मैग्नेट का जो डिस्कवरी है वो कैसे हुआ है, चलिए इसके बारे में जानते हैं। तो सबसे पहले आप तो ये जानो कि मैग्नेट्स क्या होती है, जो कि इसके पहले वाले वैसे मैग्नेट के बारे में हमने अभी ऊपर के लाइन्स में पढ़ा है, बट एक बार फिर से रिवाइज कर लो कि जो मैग्नेट है वो सब्सटेंसेस को कहते हैं जिसमें प्रॉपर्टीज होती है आयरन को अट्रैक्ट करने की, यानी कि वो सभी सब्सटेंसेस जो आयरन को अट्रैक्ट कर सकती है उसे हम लोग क्या कहेंगे, मैग्नेट बोलेंगे। तो जो फर्स्ट टाइम जो मैग्नेट है ना वो पता कहाँ पाया गया था, वो नेचुरली पाया गया था। नेचुरली मतलब प्राकृतिक रूप से उस मैग्नेट के बारे में हमें पता चली थी। ये बहुत पुरानी बात है, लगभग 800 बीसी की, यानी कि 800 बीसी समझ रहे हो, अभी 2400 इयर्स हो गया ना, उसमें से 800 इयर्स और पीछे चले जाओ तो करीब करीब 3200 इयर्स अगो जो है सबसे पहली बार हमें मैग्नेट के बारे में पता चला। क्या लिखा हुआ है कि ये during man mineral of iron called magnetite, तो ये मैग्नेट की जो प्रॉपर्टीज वाली चीजें हैं, जैसे उसको मिनरल्स ऑफ आयरन कहा जाता है, यानी कि ये ना ये एक मिनरल होती है आयरन की, या फिर कह सकते हो वो मिनरल्स जिसमें आयरन होती है और उसमें थोड़ी पूरी प्रॉपर्टीज होती है चीज़ों को अट्रैक्ट करने की, आयरन की चीज़ों को अट्रैक्ट करने की, उसे हम लोग कहते हैं मैग्नेटाइट। मैग्नेट को फाइंड करने के पीछे बहुत ही बड़ी और बहुत ही अच्छी प्यारी सी इंटरेस्टिंग स्टोरी है कि ना एक सेफर्ड हुआ करता था। सेफर्ड मतलब ना एक गडेरिया जो भेड़ बकरियों को चराया करता है, करता है वो जहाँ तहाँ पहाड़ों पे, पत्थरों पे, इधर उधर हर जगह घूमता फिरता रहता है। उन्हीं एक गडेरिया था जिसका नाम था मैग्नेज, जिसके जूते बड़ा स्पेशल थे। उसके जूते में ना लोहे की नेल्स लगे पड़े थे, स्टिक था जिससे वो भेड़ बकरियों को कंट्रोल किया करता था। तो उसके स्टिक के जो नीचे वाला पार्ट था ना, वहां पे भी एक मैग्नेट का हुक लगा हुआ था। एक बार क्या होता है कि ये जो सेफर्ड है वो जब पहाड़ों पे चढ़ रहा था तो पहाड़ों पे ना जो उसके नीचे ना मिनरल्स दबी हुई थी, तो बेसिकली आयरन के मिनरल से ही उस समझो कि ना पहाड़ पत्थरों का निर्माण हुआ था और वो उस पर अपने सेफर्ड को ले जाकर के चराने के लिए गया हुआ रहता है। क्या होता है कि जब वो पहाड़ों पे चढ़ रहा होता है तो जो नेल्स है ना उसके शूज में लगे हुए थे आयरन के नेल्स, या फिर जो उसके स्टिक में आयरन के नेल्स लगे हुए थे ना वो चिपक जा रहे थे, जो उसके जूते हैं वो भी चिपक जा रहे होते हैं, कहीं पे हो रहा था कहीं पे नहीं हो रहा था। तो ये बहुत ही एक ना अजीबोगरीब सिचुएशन क्रिएट हो गया था। वो बेसिकली कैसा तो बड़ा ही कंफ्यूजन में आ गया था कि ये मेरे साथ क्या हो रहा है कि आज तक ऐसा कहीं हुआ ही नहीं कि अपने स्टिक्स को कहीं पे रखो तो वो चिपक जाए, बट यहाँ पे आज यूं कैसा हो रहा है। तो बहुत ज्यादा ये टेंशन में और बहुत परेशान हो जाए। बट बाद में जब इसके बारे में और ज्यादा रिसर्च हुआ तब जाके पता चला कि जो रॉक है और उसमें एक प्रॉपर्टीज है, वो क्या करती है, आयरन पीसेस को अपनी ओर अट्रैक्ट कर लेती है, और ये जो प्रॉपर्टीज है उसे ही हम लोग क्या कहते हैं, मैग्नेट कहते हैं। तो उसके बाद से जो सब्सटेंस है उसे हम लोग मैग्नेट कहने लगते हैं। The word magnet originated from the name of town Magnesia. Shepherd के साथ जो भी चीजें ये फील हो रही है वो एक शहर जिसका नाम था मैग्नीशिया वहां पे हो रही। ऑब्जेक्ट जो आयरन को अपनी ओर अट्रैक्ट कर रहा था उसे मैग्नेट नाम दिया जाता है। देखो बाद में क्या है कि और कुछ चीजें जो है उसके बारे में पता चलना स्टार्ट होता है। जब आप किसी मैग्नेट को फ्रीली सस्पेंड करते हो तो जो मैग्नेट, मैग्नेट है वो जब रेस्ट स्टेट में आती है, बिल्कुल वो शांत हो जाती है, रुक जाती है, तो वो हमेशा नॉर्थ और साउथ डायरेक्शन में आके रुक जाती है। तो ये नॉर्थ और साउथ डायरेक्शन में आके रुकने की वजह से हम यहाँ से डायरेक्शन पता कर पाते हैं। मान लो कभी भी किसी भी, अ, मैग्नेट को कहीं भी फ्रीली सस्पेंड कर दो, थोड़ी देर के बाद जब वो रेस्ट में आएगा तो आपको नॉर्थ और साउथ जो डायरेक्शन है वो बेसिकली आपको बताता है। और इसीलिए इस प्रॉपर्टीज की वजह से it was also called the lodestone. तो यहाँ से हम देख पा रहे हैं कि जो, अ, मैग्नेट है वो आपका नेचुरली जो है अर्थ पे पाया जाता है। तो वो जो नेचुरली ऑक्यूरिंग सब्सटेंसेस होता है जिसमें मैग्नेट की बिहेवियर होती है, मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज होती है, उसे हम लोग कहते हैं natural magnet. They are found in irregular and odd shape. Basically ये जो नेचुरल मैग्नेट होती है वो किसी भी शेप और साइज का पाया जाता है। इसकी जो स्ट्रेंथ है वो बहुत वीक होती है और इसीलिए ये जो नेचुरल मैग्नेट होती है चूंकि उसका स्ट्रेंथ कम है, किसी भी शेप का होता है, तो इसका कोई स्पेशल यूजेज नहीं है। मैग्नेट का हेल्प से कुछ करना चाहते हैं, कुछ स्पेशल करना चाहते हैं के लिए हमें बनानी होती है आर्टिफिशियल मैग्नेट। तो चलिए अब देखते हैं कि आर्टिफिशियल मैग्नेट क्या होती है और वो किन शेप्स में और साइज में पाई जाती है। तो वो मैग्नेट जो ह्यूमंस, ह्यूमंस के द्वारा डेवलप करी जाती है तो वो कहलाएगी आपका आर्टिफिशियल मैग्नेट। काफी सिंपल है, कैसा तो ना, the magnet that are made by us, us मतलब कौन यार, we the peoples. The magnet which are made by the peoples are called artificial magnet.
They are made of iron और steel in various shapes and size as required for the use. वो अलग अलग शेप और साइज की बनाई जाती है, जैसा हमें आवश्यकता होती है हम उस तरह से उन मैग्नेट को ढाल देते हैं या फिर बना लेते हैं। ये जो मैग्नेट है वो बहुत स्ट्रांग होता है। तो देखो यहाँ पे ना मैग्नेट, नेचुरल मैग्नेट और आर्टिफिशियल मैग्नेट में फर्स्ट डिफरेंसेस आपको मिल जा रही है कि जो आर्टिफिशियल मैग्नेट होती है उसका फिक्स्ड शेप और साइज होता है, नेचुरल मैग्नेट का फिक्स्ड शेप और साइज नहीं होता है, वो इरेगुलर साइज के होते हैं। जो आर्टिफिशियल मैग्नेट होती है उसकी स्ट्रेंथ बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होती है, बट जो नेचुरल मैग्नेट है उसकी स्ट्रेंथ वीक होती है। कुछ मैग्नेट के जो साइज हैं वो आप देख सकते हो। कुछ मैग्नेट आपके फर्स्ट आने के बार मैग्नेट होती है, बी सिलिंड्रिकल मैग्नेट हो सकती है, यू शेप्ड मैग्नेट होती है, डी में है आपका हॉर्स शू मैग्नेट और ई में है मैग्नेटिक निडल एंड एफ में है कंपास। तो।